नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम मिल रहे हैं एक और नए टॉपिक के साथ, चैप्टर नंबर फाइव और नाम है जल। हमने चार जो मंडल होते हैं परिमंडल, उनके बारे में जानने की कोशिश करी थी, स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल और जैवमंडल। इसमें से जो तीसरा जो मंडल है जलमंडल, उसके बारे में हम बेसिकली पढ़ रहे हैं। बड़ी क्लासों की बात की जाए तो क्लाइमेटोलॉजी का एक पार्ट है, यानी कि जलवायु, इसमें समुद्र विज्ञान का एक पार्ट है, और इसमें हम पढ़ने वाले हैं आज हमारे जल वाहक के बारे में। तो दोस्तों हमारे स्थल के ऊपर ये हमारा यहाँ पे है समुद्र, और यहाँ पे कुछ स्थलाकृति हैं जैसे माउंटेन वगैरह, और यहाँ पे पेड़ पौधे वनस्पति और छोटे तालाब टाइप बने हुए हैं। तो दोस्तों हमारी पृथ्वी के ऊपर चारों तरफ वायुमंडल की क्या है, एक परत है। इसमें हमने पढ़ा था वायुमंडल। आज हम पढ़ रहे हैं स्थल के ऊपर कुछ तो है समुद्र, यानी कि कुछ जल राशियां हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं, और कुछ है स्थल भाग। तो ये जो जलवाष्प और यानी कि जल राशि का जो चक्कर है वो इस वायुमंडल के अंदर अंदर जो है वो चलता रहता है। इसी के बारे में हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस वायुमंडल के अंदर चलने वाले जो जल की एक जो चक्कर होता है उसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले सपोज दैट कोई समुद्र या महासागर है, इसमें से जब इसके ऊपर धूप पड़ती है तो विभिन्न प्रकार की तरंगें जो हैं वाष्प बनकर ये जल है ये तरंगों के रूप में ऊपर चला जाता है। ऊपर जाके हमने बात करी थी पिछले चैप्टर में, बादलों का जो है निर्माण हो जाता है, इनसे बारिश हो जाती है। वाष्प बन के जल ऊपर गया, ऊपर जाके बादलों से वापस धरातल के ऊपर आ गया, धरातल से नदी के रूप में ये वापस समुद्रों में आ जाता है। ये जो सर्किल चल रहा है इसे जल चक्र कहते हैं। समुद्र से वाष्प बन के जलवाष्प हुई, वर्षण के रूप में, वर्षण के रूप में वापस धरातल पे आ गया। धरातल पे आने के बाद ये वापस समुद्रों में मिल जाता है, और जो पानी धरातल के ऊपर, स्थल के ऊपर किसी छोटे-छोटे तालाब या किसी गड्ढों में रह जाता है उसको पृथ्वी जो है सोख लेती है, पृथ्वी जो है वो सोख लेती है, और इसी को हम कहते हैं भौम जल।
ठीक है, ये हमारी पृथ्वी के नीचे पाया जाता है। ठीक है, पेड़ पौधों की जो जड़ें हैं यहाँ तक फैली रहती है और ये भी अपना जो पोषण है वो इसी भौम जल से करते हैं। धरातल के नीचे भी एक जल की पट्टी होती है, उसी में जो है ये भौम जल पाया जाता है। तो ये जो पानी का चक्कर चलता रहता है इसे जल चक्र कहते हैं, जल चक्कर कहते हैं। वाष्प बन के समुद्रों से बादलों के रूप में, वर्षण के रूप में धरातल पे, धरातल से वापस समुद्रों में। तो ये जो है हमारी पृथ्वी के ऊपर जो जल चक्कर है वो ऐसे ही चलता रहता है। जैसे ऐसा नहीं है कि ये जो पानी है ये ख़त्म हो गया हो। जैसे अगर 200 साल पहले कोई अमेजन में पानी जैसे बह रहा था नदी में, तो वो पानी आज हम गंगा के रूप में यूज कर रहे हैं, वो हो सकता है। ऐसे ही पानी का जो सर्किल है वो पूरी पृथ्वी के ऊपर जो है वो रोटेट होता रहता है। इसके बाद में हम बात कर रहे हैं कि पृथ्वी के ऊपर, जैसे हमने बात करी कि हमारी जो पृथ्वी है उसके ऊपर इकसठ परसेंट जो है वो जल है और उनतीस परसेंट जो है वो स्थल भाग पाया जाता है। इसी के कारण इकहत्तर परसेंट जल के कारण ही हमारी पृथ्वी को जो है वो कहते हैं नीला ग्रह। ये हमारा ग्लोब है, इसके अंदर आपको जो भी नीला वाला पार्ट दिखाई दे रहा है वहाँ वहाँ पे पानी स्थित है। ठीक है दोस्तों, जहाँ पे भी नीला आपको कलर दिख रहा है वहाँ पे जल राशियाँ बनी हुई हैं, जैसे बड़े-बड़े महासागर। इसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं कि जल का जो प्रतिशत है हमारी पृथ्वी के ऊपर वो किस प्रकार से बना हुआ है। तो एक बार नोट यहाँ पे आप करो। इसके बाद में दोस्तों जैसे हमने बात करी जल चक्कर, वाटर सर्किल, तो ये वाटर चक्कर जो होता है, जल चक्कर होता है, वो होता क्या है? तो मुख्य रूप से मैंने बात करी समुद्रों से जल आ जाता है वायुमंडल में, वायुमंडल पे से स्थलमंडल पे, स्थलमंडल से वापस महासागरों में आ जाता है। तो जल अपने रूप में जो है परिवर्तन करता रहता है, महासागरों से वाष्प बनकर जो है ये वायुमंडल में चला जाता है, वायुमंडल से वर्षण के रूप में स्थल भाग पे आ जाता है, स्थल भाग से वापस महासागरों में चला जाता है। इसी को जल चक्कर कहते हैं, यानी कि जल जो है उसमें परिवर्तन आता रहता है। अब बात करते हैं कि जल का जो वितरण है वो हमारी पृथ्वी के ऊपर किस प्रकार से है। तो हमारी ये पृथ्वी है, इसके ऊपर महासागर पाए जाते हैं। जैसे हमने मुख्यतः पांच महासागरों की बात करी थी। पहला है प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और दक्षिणी महासागर। तो पांच महासागरों में यहाँ पे सत्तानवे पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत जो पानी है वो यहीं पे महासागरों में पाया जाता है, यानी कि पृथ्वी के ऊपर सर्वाधिक जो पानी है वो महासागरों में पाया जाता है। इस जल की विशेषता ये होती है कि ये पानी पीने योग्य नहीं होता, यानी कि इसमें लवणता की जो मात्रा है वो सर्वाधिक देखने को मिलती है, इसलिए इसमें लवणता होने के कारण ये पीने योग्य नहीं है और न ही ये कृषि योग्य है, यानी कि इंसानों के लिए ये योग्य नहीं है। बात करें बर्फ़ के रूप में पाया जाना जाने वाला जो पानी है वो जैसे हमारी पर्वत चोटियाँ होती हैं, इनकी हिम टोपियों के ऊपर जो पाया जाता है पानी, उसी को बर्फ़ के रूप में माना जाता है। ये मात्र जीरो पॉइंट दो प्रतिशत जो है ये पानी देखने को मिलता है। वहीं बात करें भूमि के अंदर, यानी कि हमारी पृथ्वी के अंदर पाया जाने वाला जो पानी है यहाँ पे वो कितना प्रतिशत है, तो ये मात्र जीरो जीरो पॉइंट सिक्स आठ परसेंट जो है इतना ही पानी भूमि के अंदर देखने को मिलता है। वहीं बात करें झीलों के अंदर, तो झील, झीलों के अंदर भी जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ प्रतिशत जो पानी है वो झीलों के अंदर देखने को मिलता है। झीलों का जो पानी होता है वो और भौम जल है, ये पीने योग्य पानी होता है। हमने बात करी सत्तानवे और जो बाकी बच गए तीन परसेंट में ये जितने भी जल के प्रकार हैं या इसका वितरण जो पाया जाता है वो हमारे काम का जल होता है, ये हमारे काम का नहीं होता। वहीं पे झीलों में अलवण जल पाया जाता है। हो सकता है कि कोई झील लवणीय हो, लेकिन अधिकतर झीलें जो होती हैं वो लवण अलवण प्रकार की झील होती हैं। वही बात करें नमकीन झीलों की, तो ये मात्र जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ प्रतिशत देखने को मिलता है। वहीं पे वायुमंडल में जो जल वाष्प बन के रहता है वो भी जीरो जीरो पॉइंट उन्नीस प्रतिशत तक यहाँ पे देखने को मिलता है। और नदियों के अंदर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक प्रतिशत, यानी कि नदियों में भी कोई खास पानी नहीं देखने को मिलता। तो यहाँ पे तीन परसेंट जो पानी है वो इन अदर जो कैटेगरी है इनमें बटा हुआ है। वहीं पे सत्तानवे परसेंट जो पानी है वो ओनली कहाँ पाया जाता है, महासागरों में देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं महासागरीय लवणता की, यानी कि जो लवणता होती है, लवणता यानी कि पानी कितना खारा है, ठीक है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो इसको आप एक बार नोट कर सकते हो।
इसके बाद में हम बात कर रहे थे महासागरीय लवणता की, यानी कि जल में जो पाए जाने वाला नमक है, यानी वो कितना नमकीन पानी है उसकी बात हम करते हैं। तो 1000 ग्राम यानी कि एक लीटर, एक लीटर पानी होता है, उसमें कितनी ग्राम जो है वो नमक की मात्रा होती है, उसी को हम लवणता बोलते हैं, साल्टिनिटी। ठीक है, इसमें सर्वाधिक जो पाया जाता है मिनरल वो होता है सोडियम क्लोराइड। ठीक है, बेसिकली ये नमक ही होता है, जैसे हम घर पे यूज करते हैं वो नमक ही, ये खाने वाला नमक होता है। ठीक है, वहीं पे हम बात करें जो लवणता है, वो लवणता औसत महासागरीय लवणता जो है हमारी है पैंतीस, परसेंट जो है प्रति हजार ग्राम इसको इंडिकेट करते हैं। यानी कि जो लवणता होती है ना, लवणता वो हमारी ऐसे प्रदर्शित की जाती है, इसको ऐसे दिखाया जाता है। तो लवणता का प्रतीक ये होता है। यदि बात करें हम विश्व के, विश्व स्तर पे, तो सर्वाधिक, सर्वाधिक लवणता मृत सागर, मृत सागर में पाई जाती है, पाई जाती है। ये पाई कितनी जाती है तो 340 प्रति हजार ग्राम पाई जाती है। और ये है कहाँ पे? ये इजराइल पे, इजराइल देश में ये स्थित है। ठीक है, तो इसको डेथ सी भी बो-, बोला जाता है। डेथ सी के अंदर जो है 340 प्रति हजार के हिसाब से यहाँ पे लवणता देखने को मिलती है। यानी कि जिन महासागरीय जलराशियों के अंदर लवणता ज़्यादा होगी तो उस जल का इस्तेमाल कम होगा। वहीं पे जो झीलें वगैरह जिनमें लवणता की मात्रा कम पाई जाती है उनका इस्तेमाल अपन आराम से कर सकते हैं। तो ये जो है हमारा लवणता से संबंधित इसमें महासागरीय लवणता ये हो गई यहाँ पे। इसके बाद में हम देखेंगे, इसके बाद में दोस्तों हम विश्व स्तर के ऊपर कुछ समुद्र, कुछ झीलें, कुछ नदियाँ जिनका वितरण जो है हमारी वायु राशियों के हिसाब से फैला हुआ है, उनके बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों कुछ स्पेशल जो है नदियाँ उनके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, तो हम एक बार यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे विश्व की सबसे अफवाह तंत्र के हिसाब से सबसे बड़ी जो नदी है वो यहाँ पे बहती है, जिसका नाम है अमेजन। अमेजन, ठीक है, तो अमेजन जो नदी है यहाँ पे बहती है। वहीं दूसरी उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी जो नदी है वो मिसिसिपी है, मिसिसिपी।
मिसिसिपी नदी है। वहीं पे बात करें कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर के ऊपर पाँच छह झीलें बनी हुई हैं जिन्हें ग्रेट लेक एरिया बोला जाता है। तो इसमें विनिपेग, विनिपेग जो कनाडा बॉर्डर पे है, सुपीरियन, सुपीरियर, ह्यूरन, ह्यूरन, ये कुछ बनी हुई है। वहीं पे यहाँ पे ग्रेट बियर लेक है अलास्का के अंदर यहाँ पे। तो ये इस प्रकार से कुछ आपको इम्पोर्टेंट नदी है जो आपको ध्यान रखनी है। वहीं पे बात करें हम अफ्रीका की, तो अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी का आपको नाम पता ही है, इसका नाम है नील, नील नदी है जो विक्टोरिया झील से जाती है, विक्टोरिया झील से निकलती है। इसके अलावा यहाँ पे कांगो नदी भी है, कांगो, जायरे, जायरे ये नदी भी यहाँ पे देखने को मिलती है। वहीं पे बात करें हम हमारे प्यारे भारत की, तो यहाँ पे इस साइड से तो सिंधु आ जाती है, सिंधु, ये गंगा हो गई, और यहाँ पे ब्रह्मपुत्र, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। वहीं चीन की बात करें तो हांगसी, हांगसी एक नदी बहती है और एक बहती है यांगटीसी, यांगटीसी नदी, ये चाइना के अंदर बहती है। यहाँ पे एक बहुत बड़ी जो झील बनी हुई है, मीठे पानी की झील है, कैस्पियन सागर यहाँ पे है, कैस्पियन सागर यहाँ पे हमने बात करी इससे जस्ट पहले मर्त सागर की, तो मर्त जो सागर है वो यहाँ पे बना हुआ है, मर्त सागर, जिसकी लवणता विश्व में सर्वाधिक है। इसी के पास ग्रेट साल्ट लेक बनी हुई है, ये भी यहाँ पे एक बार आपको देख लेना है। इसके अलावा बात करें हम अफ्रीका में तीसरी नदी की, तो यहाँ पे एक नदी और जाती है जिसका नाम है नाइजर, नाइजीरिया देश में से होकर ये गुजरती है। इसके अलावा जो है काला सागर, जो कैस्पियन सागर के पास ही यहाँ पे एक और है काला सागर, काला सागर। वहीं पे वोल्गो जो वोल्वो वोल्गा नदी यहाँ पे बहती है, राइन जर्मनी में बहती है। राइन नदी जो विश्व की सबसे व्यस्तम नदियों में से एक है वो यहाँ पे बहती है। इसके अलावा बात करें हम, इसको बोलते हैं भूमध्य सागर, भूमध्य सागर। नील नदी भूमध्य सागर में ही जाकर गिरती है। बीच में ये जो पार्ट दिख रहा है इसको अटलांटिक महासागर बोला जाता है, महासागर। उत्तर में यहाँ पे यदि बात करें यूरोप के उत्तर पश्चिम में तो इसको आर्कटिक बोला जाता है, आर्कटिक महासागर। वहीं पे अंटार्कटिका के जो पास में है उसे दक्षिणी, दक्षिणी महासागर बोला जाता है, जो अंटार्कटिका के चारों तरफ फैला हुआ है। वहीं पे बात करें हम इंडिया के इस साइड अरब सागर है, अरब सागर, और पूर्व में बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। भारत के दक्षिण में जो है इसका नाम है हिंद महासागर, जो भारत के नाम से ही रखा गया इसका नाम, ठीक है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में एक नदी बहती है जिसका नाम है मरे डार्लिंग, मरे डार्लिंग। वहीं पे हमने बात करी थी चाइना के अंदर दो नदियां हैं, हांगसी, हांगसी और दूसरी जो है उसको बोलते हैं यांगटेसी, यांगटेसी। यहाँ पे है उत्तरी चीन सागर, उत्तरी चीन सागर। ये जो महासागर है इसको बोलते हैं प्रशांत, क्योंकि पृथ्वी तो गोल है तो ये जो पार्ट है ऐसे घूम के ऐसे आएगा, ये जो बीच वाला पार्ट रह जाता है एशिया और अमेरिका के बीच में, इसको बोलते हैं प्रशांत महासागर, महासागर। तो यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर, तीन बड़ी राशियाँ यहाँ पे हो गई हैं। एक आर्कटिक महासागर, दूसरा है दक्षिणी महासागर। वहीं पे बड़ी-बड़ी नदियों की बात करें तो इस महाद्वीप में अमेजन नदी है, इस महाद्वीप में मिसिसिपी, ठीक है, इस महाद्वीप में नील नदी हो गई, यहाँ पे यांगटेसी, राइन नदी यूरोप की, वोल्गा नदी जो है रसिया की। भारत की बात करें तो गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की बात करें तो मरे डार्लिंग जो नदी है वो काफ़ी इसमें फेमस है। इसके अलावा हम बात करें जो पूर्वी चीन सागर हो गया, ये उत्तरी चीन सागर है। वहीं पे जापान के दक्षिण में पूर्वी चीन सागर हो गया, ये जो काफ़ी फेमस है। दक्षिणी चीन के सागर के यहाँ पे हमेशा विवादित जो है ये सागर रहता है। चाइना और अमेरिका के बीच संबंधों को लेकर हमेशा विवादित ये सागर रहता है। वहीं पे हम बात करें दनूबी नदी की, तो दनूबी नदी यूरोप में बहती है। दनूबी नदी। राइन सबसे व्यस्तम नदी है। वोल्गा जो नदी है वो रसिया के अंदर बहती है। इसके अलावा जो बात करें हम तो कोरल सागर जो है यहाँ पे, कोरल सागर यहाँ पे पाया जाता है। तो ये मुख्यतः हमारी वायुराशियाँ थी। साल्ट लेक जो है यहाँ पे नहीं है दोस्तों, ये है अमेरिका में। ग्रेट साल्ट लेक यहाँ पे है, ग्रेट साल्ट लेक। मर्द सागर के बाद में यहाँ पे भी जो नमकीन है इसकी भी लवणता है 340 प्लस है, तो ये भी यहाँ पे एक झील पाई जाती है जिसकी लवणता है वो ज़्यादा है। तो दोस्तों ये हमारे मुख्यतः जल राशियाँ थी जहाँ पे जल जो है वो सर्वाधिक पाया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा।